हेलो एवरीवन, मैं हूं प्रियंका और मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे सिर्फ दो चम्मच तेल में ये बहुत ही स्वादिष्ट और करारी नमकीन, जिसे आप अपनी किसी भी छोटी मोटी भूख हो या फिर नाश्ते में चाय के साथ में या फिर अगर आप सफ़र में जा रहे हों तब भी आप इसे बनाकर ले जा सकते हैं या फिर बच्चों के टिफ़िन में भी इसे आप दे सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पैन रख दिया है गर्म होने के लिए गैस पे और इसमें डाल देंगे एक चम्मच तेल, कोई सा भी तेल आप डाल सकते हैं इसमें। और तेल को गर्म होने देंगे। पहले मैंने इसे अच्छे से गर्म कर लिया है पैन को और फिर इसे लो कर दिया है। अब इसमें डालेंगे आधा कप मखाना। मैंने बड़े मखानों को थोड़ा सा कट करके छोटा कर लिया है और आधा कप लिया है इसे। और इसे हमें लो फ्लेम पर रोस्ट कर लेना है अच्छे से। तो दो मिनट के लिए मैंने इसे अच्छे से रोस्ट कर लिया है। और अब इसमें हम डालेंगे मूंगफली यानी पीनट्स, ये भी मैंने आधा कप लिए हैं। और इसके साथ इसको रोस्ट कर लेना है अच्छे से। तो बीच बीच में थोड़ा सा फ्लेम को बढ़ा के और घटा करके मैंने इसे रोस्ट कर लिया है अच्छे से। और इस पर आप देख सकते हैं इस तरीके से स्पॉट्स आ गए हैं और ये चिटकने भी लगा है। तो अच्छे से ये रोस्ट हो चुके हैं ये दोनों मखाने और मूंगफली। तो इसे हम निकाल करके एक साइड में रख लेंगे। और अब उसी पैन में एक चम्मच तेल और डालेंगे और इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी का पाउडर, बहुत ही थोड़ा सा डालना है और फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है, इसे बिल्कुल जलाना नहीं है। तुरंत इसमें हम डालेंगे पोहे। तो मैं यहाँ पर बिल्कुल बारीक वाला पोहा यूज़ कर रही हूँ, जो बिल्कुल पतला वाला होता है वो यूज़ करना है, क्योंकि इसे हमें डीप फ्राई नहीं करना है, इसलिए बारीक पोहे का यूज़ करेंगे। और इसके साथ इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप हल्दी नहीं डालना चाहते तो अवॉइड भी कर सकते हैं, पर इससे जो इसका कलर और टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए मैंने इसमें डाला है। और इसे अच्छे से हमें रोस्ट कर लेना है। तो मैंने बीच-बीच में थोड़ा सा फ्लेम को बढ़ा भी दिया था और घटा भी दिया था। कर, करते हुए इसे अच्छे से हमें रोस्ट कर लेना है जब तक कि ये अच्छे से क्रिस्प ना हो जाए। तो पाँच से दस मिनट का समय लगता है इसे रोस्ट होने में। और अब इसमें डाल देंगे आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा छोटी चम्मच चाट मसाला, आधा छोटी चम्मच नमक या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग। और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये जब गर्म हो तभी अच्छे से इसे मिक्स करना है, ठंडे होने पर नमक अच्छे से मिक्स नहीं हो पाता है। तो यहाँ पर इसे हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है।
और अभी इसमें जो भुने हुए हमने मखाने और मूंगफली को रखा था वो हम इसमें डाल देंगे। और मेरे पास यहाँ पर थोड़ा सा सेव है, मोटे वाले जो सेव होते हैं बेसन के, वो मैं इसमें डाल दे रही हूँ। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इससे। अगर आपके पास नहीं है तो आप अवॉइड भी कर सकते हैं। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। और इसे निकाल लेंगे एक बाउल में ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए। ऑलरेडी ये क्रिस्प हो चुके हैं, बट ठंडा होने के बाद में ये और भी ज़्यादा क्रिस्प हो जाएंगे और इनका स्वाद बहुत ही अच्छा होगा। और इसे आप एक महीने तक एयर टाइट कंटेनर में भर करके यूज़ कर सकते हैं, यानी खा सकते हैं। और कमेंट में लिखकर मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।